राधे राधे जी सभी को, राधा वल्लभ शेरवंश। और कैसे हैं आप, कैसे बीत रहे हैं आपके त्यौहार, कैसी गई आपकी करवा चौथ? चलो आई होप सो सबका अच्छा मना होगा। तो आज मैं, मेरे पास जो बीन बैग हैं ये छोटे छोटे, ये बहुत गंदे हो गए हैं, तो ये मैंने एक साइड से खोल लिया है इस तरह। ये बहुत ईजी खुल जाते हैं, लेकिन इनको आपको ढूंढना पड़ेगा कि इनका धागा किधर है। और इनको मैं खाली कर रही हूँ। इनके अंदर जो ये beans थी ना, thermacol ki goliyan, ये थोड़ी मतलब इनकी एयर निकल गई है तो पिचक गई हैं ये, और इसलिए ये ढीले ढीले हो गए हैं। तो ये मैंने सारे निकाल लिए हैं। इसमें बड़ी एक पॉलीथीन है मेरे पास उसमें, और मेरे पास दो हैं, तो दोनों अलग अलग मैंने इनके अंदर का इनर भी निकाल लिया है और वो भी। तो अब मैं आ गई हूँ कपड़े धोने के लिए, धुल रहे हैं कपड़े। और मैंने वो जो निकाले ना beans बैग, वो भी इसमें डाल दिए हैं। जो ईजी के कपड़े हैं तो मैंने सोचा तब तक वो मैं निकाल लेती हूँ। तो ईजी के वो तो धुल रहे हैं, तो ईजी के कपड़े मैं हाथ से धोती हूँ सारे। और देखो कपड़े मैंने सारे धो के सुखा दिए हैं। बीन बैग भी यहीं पे सूख रहे हैं साइड में, इधर रेलिंग पे सुखा दिए थे वो मैंने कि जल्दी सूख जाएंगे। और उसके बाद मुझे करनी है आज अपनी अलमारी साफ़, क्योंकि कपड़ों का ना बड़ा ही चल बिचल हो रहा है। सर्दियाँ आ गई हैं, कुछ रखने हैं कुछ निकालने हैं, तो ऐसा ही है। तो मैं अपने सूट अलग कर रही हूँ, और जो मुझे अब नहीं पहनने हैं वो अलग कर रही हूँ, और जो नए हैं वो अलग। और जो नहीं पहनने, मतलब मन बना लिया है कि नहीं पहनने हैं तो वो बस निकाल ही देना है, क्योंकि ना जो अब तक रखे रहे, मतलब आप ऐसे सोचिए कि अगर आपने कोई सूट पूरे सीज़न नहीं पहना है तो आप उसको नए सीज़न भी नहीं पहनेंगे। और इसी बीच आ गई थी thermacol ki goliyan जो मैंने ऑर्डर कर रखी थी अमेज़न से, मैंने मंगवाई है ये। ये मेरे को पौने चार सौ रुपये के आसपास की पड़ी हैं एक किलो। अब मुझे अंदाज़ा नहीं था कि ये इतनी सारी आएंगी, ये पूरा एक कट्टा भर के आया और वज़न इसमें बिल्कुल नहीं था। तो पहले मैं अपना काम ख़त्म करूँगी। और ये अलमारी तो सब होगी थी साफ़, सूट भी मैंने निकाल दिया। ये मैंने कुछ साड़ियाँ निकाली हैं देने के लिए। मेरे पास जो नई नई साड़ियाँ रखी हैं, मतलब जो मैंने एक या दो बार पहनी है, लेकिन अब मेरा मन नहीं करता उन्हें पहनने का, तो मैंने वो साड़ियाँ सब निकाल के अलग रख ली हैं कि मैं किसी ज़रूरतमंद को दे दूँगी, क्योंकि ये मेरे पास रखी रहेंगी और कितने सालों तक, तो उनका कोई मतलब नहीं बनता। हो सकता है मेरे लिए बेकार हो, लेकिन किसी के लिए अच्छी हो सकती हैं। तो इसलिए मैंने अपनी जो हैवी हैवी सी थोड़ी साड़ियाँ थी वो निकाल दी हैं देने के लिए। इसमें कुछ सिल्की हैं, कुछ रेशम वर्क की हैं, तो जैसी भी हैं जो मुझे लगा एक्स्ट्रा वो मैंने सब इस पन्नी में पैक करके रख दी।
और ये साड़ी मैंने दी है रेनू को।
देख सकते हैं आप, बहुत प्यारी है। बहुत हो गए इसको आठ दस साल पहले मैंने ली थी। बहुत सुंदर साड़ी है, बहुत प्यारी लगती है पहन के, लेकिन अब मैं नहीं पहनती। पिछले लगभग पाँच या छः साल से मैंने ये नहीं पहनी है, तो इसलिए मैंने सोचा कि किसी को दे देंगे तो उनके काम आ जाएगी। काम क्या, अगर कोई पहन सकता है तो दे सकते हैं। और ये इन बैग में जितना भी सामान है ये सब मैंने देने के लिए रखा है। ये मेरा पर्स भी पुराना हो गया तो इसको भी मैं दूंगी।
और मैं गई थी ऊपर, बीन बैग मेरे सूख गए हैं, अब मैं आ गई हूँ लेके। देखो ये अभी उल्टे हैं, मैंने उल्टे करके सुखाए थे क्योंकि रेलिंग पे थे कि कभी गंदे हो जाएं। इनको सीधा करके अब हम इनको भरना शुरू करेंगे। जोन सा जिसका है। और ये पुरानी गोलियां भी मैं ले आई हूँ। अब खोलते हैं नया कट्टा जो beans मंगवाए हैं ये, और देखते हैं पहली बार मंगवाए कि कैसी निकलेंगी। मतलब ऐसा इतना जितनी अच्छी निकली है ना ये, इतना अंदाज़ा नहीं था मुझे कि इतनी अच्छी निकलेंगी। देखो कितना बिल्कुल प्योर वाइट कलर था इनका। ये इसका इनर मैं इसके अंदर डाल दूंगी पहले। और ये बहुत ही सावधानी से भरी है हमने, लेकिन फिर भी मैंने पूरा रायता फैला दिया था, बिल्कुल थोड़ी थोड़ी गिलास से करके तब भरी थी धीरे धीरे। और अगर आपके पास भी इस तरह बीन बैग हैं तो आप इस तरह निकाल लीजिए और उनको ऐसे refill कर सकते हैं आप। टाइम तो लगता है इसमें थोड़ा सा, लेकिन साफ़ हो जाते हैं। अब मुझे यही था कि मैं इन्हें कैसे साफ़ करूं, क्योंकि वाइट कलर के हैं तो गंदे हो गए थे बहुत ज़्यादा, अच्छे नहीं लगते थे रखने में।
ये हाँ, ये देखो, ये ये दिख रहा, इनके कारनामे हैं, ये इनके कारनामे।
जब मैं इनको refill कर रही थी ना तो पन्नी मेरे से नीचे गिर गई, वो सारे में beans फैल गए हैं। तो अब कह रहा था देखो मैं सबको दिखाता हूँ कि आपने क्या किया है। और मैंने एक तो ये भर कर रख दिया है, दूसरा मैं भर रही हूँ। इसके बाद मैं इनको अच्छे से सिलाई करूँगी। और इसको भरने में मुझे अब ने भी बहुत मदद करी, क्योंकि ये हैंडल नहीं हो पा रहा था मुझसे। पहले मैंने इसको थोड़ा सा सिला, उसके बाद फिर से दबा दबा के भरी है इसमें beans. और देखो कितने सुंदर लग रहे हैं गोल गोल हो गए ये। और मैंने इनर तो इसका सिल दिया है, और ये धागे को पकड़ कर हम इस तरह अच्छे से खींच देंगे और कहीं भी एक हुक लेके उसमें टाई कर देंगे अच्छे से। ऐसे ये हो रखे थे, बस मुझे काफ़ी देर लगी इन्हें ढूंढने में, लेकिन ये खुल जाते हैं बहुत आसानी से। तो अगर आपके पास भी ऐसे हैं तो आप उन्हें इस तरह खोल के और धो के वापस से refill कर सकते हैं। तो देखिए जी, स्टूल कह सकते हैं आप इन्हें, बीन बैग, छोटे बीन बैग भी कह सकते हैं। मेरे ये हो गए हैं और काम फैल गया बहुत ज़्यादा। दूसरा भी तैयार हो गया है। मेरे पास ये चार हैं फ़िलहाल, मेरे पास दो हैं यहाँ पे, दो घर पे रखे हैं डाब का। तो अभी मैंने दो ही refill करें, कभी वो आएंगे तो उनको भी भर दूंगी। अब कह रहा था मम्मी सर पे रख लो, <laughs> तो मैंने कहा चल ठीक है सर पे रख के दिखा देती हूँ तेरे को। फुल मस्ती चल रही थी। अब बच्चे साथ होते हैं ना तो काम करने का अलग ही आनंद आता है। और अब मुझे जो मैंने पहले बनाई ना पोम पोम वाली लटकन, तो वो छोटी घंटियों वाली बनाई है। तो आज मेरे पास जो ये सफ़ेद मोती हैं और ये कॉपर कलर के मोती हैं, और मैं लाई हूँ चार बड़ी घंटी, ये थोड़े बड़े साइज की घंटी है और ये धागा है। तो अब मैं सोच रही हूँ कि मैं चार लटकन बड़ी घंटी वाली बना लेती हूँ।
आठ दस लटकन मेरी छोटी वाली घंटी की बन गई है। तो मेरे पास पूरा सेट हो जाएगा। तो मैं अब टाइम था मेरे पास तो मैं चलो यही बना लेते हैं। और इसके लिए जितनी लंबी आपको लटकन बनानी है उतना लंबा धागा ले लीजिए। उसमें मैंने एक गोल्डन मोती डाला है और धागे के एक छोर पे से हम ये नोट लगाते हैं ना, तो इन दोनों धागों के बीच में से आप सुई को निकाल लीजिए। तो मोती कितना भी बारीक हो या कितना पतला हो तो वो आपका धागे में से निकल के नहीं भागेगा। और इस मोती को घंटी के बीच में से अंदर डाल लीजिए तो वो मोती अटक जाएगा, घंटी आपकी कहीं नहीं जाएगी और बिल्कुल सीधी लड़ी बनेगी। कई बार ऐसा होता है ना, घंटी हल्की तिरछी हो जाती है, तो अगर आप इस तरह करेंगे तो बिल्कुल दिक्कत नहीं आएगी। तो इसमें मैंने क्या करा है, दो गोल्डन मोती डाले हैं, उसके बाद डाला है पर ये जामनी वाला पोम पोम। और ये पोम पोम भी थोड़े बड़े साइज के मैं लाई हूँ। और ये आपको पचास रुपये के शायद सौ ग्राम मिलते हैं या बीस पीस मिलते हैं बड़े वाले। बड़ा तो थोड़ा महंगा है, लेकिन छोटे भी मैं पचास पचास के लाई हूँ और ये भी पचास पचास के लाई हूँ। और पचास में ऐसा संख्या थोड़ी सी कम हो गई है क्योंकि ये बड़ा साइज है। और उसके बाद मैंने दो गोल्डन डालने के बाद फिर से एक कॉपर मोती डाला है, फिर एक पतला मोती डाला है, फिर वाइट डाला है, फिर पतला मोती, फिर कॉपर, और उसके बाद फिर से दो गोल्डन, और फिर हम डालेंगे सेकंड पोम पोम येलो कलर की। तो मैं इसे भी तीन कलर का बना रही हूँ। अब की बार पिंक नहीं मिला था तो पिंक की जगह मैं ये जामनी लेके आई। और ये बहुत आसान है, बहुत इजी बन गए हैं, मतलब बना के ऐसा लग रहा है। हाँ ये है, यहाँ लोकल में ना ये सामान बहुत महंगा मिलता है। अगर आप सदर जाते हैं दिल्ली में तो आप ये सामान वहाँ से लेके आ सकते हैं और ढेर सारी सजावटी चीज़ें खुद घर पर बना सकते हैं। नेक्स्ट ईयर मैं तो देखूँगी वहीं से लेके आऊँगी क्योंकि यहाँ बहुत महंगा मिला है। जितने में मैंने ये बनाया ना उतने में तो बनी बनाई भी शायद आ जाती, क्योंकि काफ़ी कॉस्टली पड़ी है ये मुझे। लेकिन हाँ फिर भी ऐसा लगता है कि खुद से कुछ बनाया है तो हाँ कुछ अच्छा है। हाल तो मार्केट में बहुत हैं, आप मार्केट से भी ख़रीद सकते हैं। और मार्केट में लगभग हंड्रेड की दो दे रहे हैं वो शायद, और लगभग ये इतने की पड़ी है शायद फोर्टी फाइव की शायद समथिंग मुझे भी पड़ी है ये एक। तो आप अगर बनाना चाहते तो बना सकते हैं, देख लेना। और ऐसा कुछ निकल के आया है इनका लुक, ये ऐसी बनी है, दोनों एक साथ मैंने लगा रखी हैं, देख सकते हैं आप कैसी लग रही हैं बताना। और ये मोती थे ना जो बड़े वाले, ये मेरे पास रखे थे तो मैंने सोचा चलो इनका भी यूज हो जाएगा, बना लेते हैं और दिवाली डेकोरेशन हो जाएगी। तो बस थाली थी थोड़ी सी देर तो मगर चलो बना लेते हैं। और बन के वाकई में बहुत सुंदर लगती हैं, खिलते हुए से कलर बड़े प्यारे लगते हैं। देखो ये थोड़ी बड़ी बेल है ना तो बड़ी सुंदर लग रही है। ये वीडियो करवा चौथ से एक दिन पहले का है और ये है करवा चौथ वाला दिन।
छाया और बोली, ऊपर मरा पड़ा है, वहाँ जाकर बैठ जा।
जब वह वहाँ गई तो उसने देखा कि उसका पति धनी मरा पड़ा है। वह वहीं बैठ गई और सेवने लगी। उसकी सास सारी बची कुची रोटी दासी को देकर कहती, बहू से बड़ी, बहू से बड़ी को रोटी दे आ। ऐसा होते होते मंगसीर की चौथ आई और चौथ आ जाओ आओ प्रीति रानी, हैप्पी करवा चौथ।
राम राम।
और हमने कथा आंटी के इधर सुनी थी सबने, और सब जल देने के बाद अब अपने घर चले गए थोड़ी सी बातें करके।
बैंड नहीं खुलता जो लहंगे की चुन्नी में।
और दिन में मैं पूरा दिन चेंज कर लिया था मैंने, मतलब भारी साड़ी थी तो चेंज करके नया सूट पहन लिया था। और शाम को हम ये कर रहे हैं चांद की पूजा। और मैं बहुत ही सिंपल तरीके से पूजा करती हूँ, मतलब शुरू से ही ऐसे किया है तो इसलिए जैसा शुरू से किया है तो वैसा ही करती हूँ, बहुत ही सिंपल तरीके से। लेकिन उसमें भी अब बच्चे बड़े हो रहे हैं तो थोड़ा सा ये लगता है कि ठीक है बस। अभी पायल बना रही थी वीडियो, मैंने बोला नहीं उसको, लेकिन उसने बना दी। फिर जब उसने बना दी थी तो मैंने सोचा चलो अब मैं इसको थोड़ा सा पोस्ट कर ही देती हूँ। और अब बारी है आशीर्वाद लेने की पतिदेव से। बस यही आशीर्वाद रहे कि मैं हमेशा इनके पैर ऐसे ही छूती रहूँ, परमात्मा से यही मेरी प्रार्थना है। और अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार आए हैं तो शेयर कर लेना। आगे और वीडियो देखने के लिए सभी को नमस्ते, राधे राधे।